सभी का Tech Study ITI YouTube channel पर RRC SER railway recruitment cell South Eastern Railway की तरफ से जीडीसी के अंतर्गत यहाँ पे 1202 पोस्ट पे परमानेंट जॉब की वैकेंसीज आ चुकी हैं, जिसमें असिस्टेंट लोको पायलट की 827 पोस्ट है, साथ में यहाँ पे Goods Guard की भी वैकेंसी निकाली गई है। तो जो कैंडिडेट्स इसमें एलिजिबल हैं आप लोग इसका Form जरूर भरिएगा। ये पूरी तरह से यहाँ पे जीडीसी के अंतर्गत भर्ती आई है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, अगर आप ITI कर रहे हैं, ITI पास आउट हो चुके हैं और आप रेलवे एग्जामिनेशंस की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपको जरूर देखनी चाहिए किस तरह से आप रेलवे के किसी अन्य डिपार्टमेंट में कार्य करते हुए भी यहाँ पे जो बड़ी-बड़ी पोस्ट हैं इनमें एग्जाम, सिंपल एग्जाम देके जो है डिपार्टमेंटल पास करके भर्ती हो सकते हैं। तो आइए देखेंगे पूरी नोटिफिकेशन। यहाँ आप देख सकते हैं ऑनलाइन एप्लीकेशन भी इसके 13 मई से स्टार्ट हो चुके हैं भरे जाने, और ये नोटिफिकेशन भी आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। ये लिंक हम आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आइए देखें पूरा नोटिफिकेशन।
करने वाले railway RPF and RPSF constable की बेस्ट बुक के बारे में, जो कि है चक्षु पब्लिकेशन से। अगर आप लोगों ने भी आरपीएफ कांस्टेबल का Form भरा है और आप बेहतरीन तैयारी करना चाहते हैं तो आप ये बुक जरूर परचेज कर सकते हैं, जिसमें आपको ऑनलाइन भर्ती परीक्षा जो आपकी 2024 होगी उसके लेटेस्ट सिलेबस के अकॉर्डिंग सामान्य ज्ञान, सामान्य बुद्धि एवं तर्क शक्ति और अंक गणित के आपको यहाँ पे 2500 से ज़्यादा बहुविकल्पीय प्रश्न मिल जाएंगे हल सहित। पांच आपको सॉल्व पेपर्स मिलेंगे व्याख्यात्मक हल सहित, साथ में आपको 20 प्रैक्टिस सेट भी यहाँ पे प्रोवाइड करवाए जाएंगे। तो आप लोग इसे ज़रूर परचेज कर सकते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं सभी ऑनलाइन वेबसाइट्स पे भी आपको मिल जाएगी, FLIPKART, AMAZON पे। डिस्क्रिप्शन में भी हमने लिंक दे दी, वहाँ से भी आप डायरेक्ट इसको परचेज कर सकते हैं। साथ में आप इस नंबर पर भी व्हाट्सअप करके कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आप विषय सूची देख सकते हैं, सभी आपको यहाँ पे प्रैक्टिस सेट एंड साथ में सॉल्व पेपर्स मिल जाएंगे। बहुत ही बेहतरीन प्रिंटिंग के साथ आपको ये बुक अवेलेबल होती है, तो ज़रूर आप लोग इसे परचेज करें। साथ में आप यहाँ पे चक्षु पब्लिकेशन का कांस्टेबल स्टडी गाइड एंड यहाँ पे railway reasoning, railway math and railway सामान्य अध्ययन की भी अलग से बुक परचेज कर सकते हैं, जो कि आपका यहाँ पे ALP टेक्नीशियन एंड आपका ग्रुप डी इसके साथ साथ कांस्टेबल की तैयारी में भी मदद करेगा। तो ज़रूर परचेज कीजिएगा, बेहतरीन बुक्स हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल हैं।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये नोटिफिकेशन है, इसे हम आपके साथ टेलीग्राम पे भी शेयर कर देंगे। अगर आप लोग अभी तक टेलीग्राम पे नहीं जुड़े हैं तो Tech Study ITI चैनल पे जरूर जुड़िएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। लास्ट डेट Form भरने की यहाँ पे 12 जून 2024 है, 12 जून तक ये Form भरे जाएंगे। और ये वैकेंसी जो है क्या है, इसको हम लोग बोलते हैं जनरल डिपार्टमेंटल कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन। ये डिपार्टमेंटल वैकेंसी है, मतलब जो कैंडिडेट्स यहाँ पे रेलवे में जॉब कर रहे हैं वही यहाँ पे इसका Form भर सकते हैं। इसी वजह से इसमें कंपटीशन भी कम होता है और सिलेक्शन भी आसान हो जाता है। तो अगर आप ITI कर रहे हैं, ITI पास हैं और आप सोच रहे हैं आप ये भर सकते हैं Form, तो जी नहीं, आप नहीं भर सकते Form. कौन-कौन भर सकता है उसको यहाँ पे देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे कौन-कौन ये Form भर पाएगा। सभी eligible serving regular railway employees of South Eastern Railway excluding, देखिए एक्सक्लूडिंग है, यानी अगर आपने साउथ ईस्टर्न रेलवे ज्वाइन किया हो, यहाँ हम इसलिए कह रहे हैं कि आप किसी भी रेलवे में ज्वाइन करें, साउथ ईस्टर्न रेलवे करें, वेस्टर्न रेलवे करें, ईस्टर्न रेलवे करें, NER में करें, नॉर्दर्न रेलवे में करें, ऐसी डिपार्टमेंटल वैकेंसी हर साल हर जोन में आती, हर डिवीजन में आती है। तो जो कैंडिडेट्स यहाँ पे साउथ ईस्टर्न रेलवे में जॉब कर रहे हैं, वो चाहे ग्रुप डी में हो, वो चाहे टेक्नीशियन में हो, वो चाहे किसी और पोस्ट पे हो, ठीक है। सिर्फ आरपीएफ और आरपीएसएफ साथ में law assistant and catering supervisor को छोड़ के, ठीक है, ये वैकेंसी में भर सकते हैं सभी। किस पे, ALP एंड Train Manager या Goods Guard कैटेगरी में जनरल डिपार्टमेंट Competitive Examination के अंतर्गत जो कोटा है उसके अंतर्गत आप ये Form भर सकते हैं। कौन से कैंडिडेट्स जो SER में काम कर रहे हों और आरपीएफ आरपीएसएफ के बाहर जो पोस्ट है उनमें काम कर रहे हो, वही लोग इसको Form को भर सकते हैं। यहाँ पे कोई कंडीशन नहीं है कि आपको कितने टाइम काम करते हुए होना चाहिए। सिंपल अगर आप रेलवे एम्प्लॉई हैं तो आप Form भर सकते हैं। तो यहाँ बेनिफिट यही होता है, मान लीजिए आपने रेलवे ग्रुप डी ज्वाइन किया और यहाँ पे भर्ती आ गई, आप Form भर के ALP में हो जा रहे हैं। आपने रेलवे ग्रुप डी ज्वाइन किया, आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री, आप Train Manager Goods Guard हो जा रहे हैं। मतलब इस तरीके से यहाँ पे चीज़ें हैं जिसमें आप जो है प्रमोट हो सकते हैं। तो यहाँ देखें वैकेंसी, तो वैकेंसी आप देखेंगे तो ALP की भर्ती अगर आप देखें तो सेवन सीपीसी की आपकी पोस्ट होगी, उन्नीस सौ यहाँ ग्रेड पे रहेगा। कुल वैकेंसी है आठ सौ सत्ताईस। कैटेगरी वाइज ब्रेकअप आप देख सकते हैं, इसमें ओबीसी की भी आपको वैकेंसी दिखेगी दो सौ चार, अनरिजर्व की चार सौ बीस, एक सौ उनतीस और चौहत्तर। अनरिजर्व ऐसी पोस्ट होती है, इस पर सभी फाइट कर सकते हैं, ठीक। बाकी आप अपने कैटेगरी में फाइट करेंगे ही। क्या मांगा गया एलिजिबिलिटी, तो एलिजिबिलिटी वही है जो ALP की एलिजिबिलिटी रहती है। टेंथ आपने पास की हो, ITI आपने किया हो, एनसीवीटी या एससीवीटी से इतने जो यहाँ पे ट्रेड दिए गए हैं जो ALP में एलिजिबल होते हैं वो सारे टू इयर्स के ट्रेड है। सिर्फ एक डीजल मैकेनिक वन ईयर का ट्रेड यहाँ पे रहता है, मैकेनिक डीजल। या आपने थ्री इयर्स का डिप्लोमा किया हो या आपने बीटेक किया हो तो आप Form भर सकते हैं मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स या ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग में। सिंगल स्टेज आपका सीबीटी एग्जाम होगा, उसके बाद आपका एप्टीट्यूड टेस्ट होगा जो कि ALP में होता है। जनरली जब आप नॉर्मल ALP का पेपर देते हैं तो दो स्टेज के सीबीटी होते हैं, फिर आपका सीबीएटी होता है। इसके बाद आपका मेडिकल और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, फिर आप फाइनल यहाँ पे ज्वाइन कर लेंगे। तो आप लोग कमेंट कीजिएगा कौन ये वीडियो देख रहा है जो SER में जॉब कर रहा है, या आप रेलवे के अगर किसी डिपार्टमेंट में अभी कार्यरत हैं तो प्लीज़ एक बार कमेंट करके आप लोग जरूर बताइएगा। और आप लोगों में से कौन-कौन रेलवे के किस एग्जाम की तैयारी कर रहा है आप लोग कमेंट में लिखिएगा। और जो जो भी आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं बेहतर तरीके से कीजिएगा, क्योंकि एग्जामिनेशन आपके बहुत जल्दी कंडक्ट होने वाले हैं। नेक्स्ट अगर वैकेंसी की बात करें तो इतनी ज़्यादा, एक तो सबसे बड़ी बात यहाँ ये बताएंगे हम आपको कि ALP की अभी भर्ती आई है, वहाँ आप टोटल देखेंगे कितनी पोस्ट है, पाँच हज़ार छः सौ छियानवे। और अभी आपने देखा SECR बिलासपुर की तरफ से भर्ती आई, यहाँ से आप देख रहे हैं आठ सौ सत्ताईस पोस्ट आई। तो ये इतनी ज़्यादा भर्तियाँ खाली हैं, फिर भी ओपन मार्केट में रिक्रूटमेंट फिफ्टी परसेंट के नाम पे हमें लगता है दस परसेंट ही आया है, क्योंकि जो डिपार्टमेंटल भर्ती है पचास परसेंट भरी जाती है, पचास परसेंट बाहर से भरी जाती है, फिर भी इतनी कम वैकेंसी जारी की गई तो ज़रूर अंदर ही अंदर कुछ ना कुछ यहाँ पे खेल चल रहा है। इलेक्शन के चक्कर में ही भर्तियाँ लाई गई, बाकी आने वाले सालों में देखेंगे कितनी वैकेंसीज आती हैं।
Train Manager या Goods Guard की लेवल फाइव की आपकी जॉब होगी, ग्रेड पे आपका अट्ठाईस सौ है, बेहतरीन नौकरी है ये, ठीक है। जो भी ग्रुप डी में हो, ग्रेजुएशन किए हो, जॉब कर रहे हैं एस में, आप लोग देख लीजिए। जो ग्रुप डी जाने का सपना सोच रहे हो तो आप लोग भी देख लीजिए कैसे आप डिपार्टमेंटल एग्जाम देके आसानी से बड़ी पोस्ट भी पा सकते हैं। तीन सौ पचहत्तर वैकेंसी है, ए टू टाइप का मेडिकल स्टैंडर्ड होगा, डिग्री होनी चाहिए, यानी ग्रेजुएशन आपका होना चाहिए, सिंगल स्टेज आपका सीबीटी होगा, फिर डीवी एंड मेडिकल आपका करा के ज्वाइनिंग आपको दे दी जाएगी। ये है जीडीसी की भर्ती, इसमें सिर्फ साउथ ईस्टर्न रेलवे के कैंडिडेट्स ही Form भर पाएंगे, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगर आप सोचें आप कहीं और जॉब कर रहे हैं, इसमें आके Form भर देंगे तो आप इसमें Form नहीं भर पाएंगे, ठीक है। तो ये सिंपल यहाँ पे इंफॉर्मेशन आपको मिल गई होगी। एज ग्रुप आप देख लीजिए, एज लिमिट यहाँ पे हायर साइड रहती है, इसका भी एक बेनिफिट आपको मिलेगा। अगर एज लिमिट की बात करें तो अपर एज लिमिट यहाँ क्या रखी गई, अनरिजर्व कैटेगरी में अट्ठारह से बयालीस साल, ओबीसी अट्ठारह से पैंतालीस, एससी एसटी अट्ठारह से सैंतालीस साल तक आपकी एज होनी चाहिए। एक सात दो हज़ार छः लोअर डेट ऑफ बर्थ का क्राइटेरिया रखा गया है यहाँ पे। प्रूफ ऑफ एज में आपको सारे डॉक्यूमेंट्स देने पड़ेंगे, फीस कोई नहीं लग रही, ऑनलाइन आपको Form भरना है, बारह जून लास्ट डेट है, उससे पहले पहले आपको Form भरना है। अगर कुछ कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो एलिजिबल है और Form भरने का आपको वीडियो चाहिए तो कमेंट सेक्शन में एक बार यस करके लिख दीजिएगा, आपको Form भरने का वीडियो हम प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। Thank you very much. बाकी इन्फॉर्मेशन आप यहाँ पे देख सकते हैं, सिलेबस वगैरह भी आपका यहाँ पे पूरा दिया हुआ है, कैसे क्या एग्जाम में पूछा जाता है, तो वो चीज़ें भी आप लोग यहाँ पे रीड कर सकते हैं। इसे हम टेलीग्राम पे शेयर कर देंगे। Thank you.